गाइस यार, आप सभी लोगों को एक चीज़ अच्छी तरीके से पता है कि जो बंदर होते हैं वो हमारा कितना ज़्यादा नुकसान करते हैं। कई बार हमारा सामान, कपड़े वगैरह उठा करके ले जाते हैं और जो लोग खेती किसानी करते हैं उनकी फसलों को जंगली जानवर खा करके नष्ट कर देते हैं। तो आज हम आपको एक ऐसी Gun बनाकर दिखाने वाले हैं जिसकी मदद से आप जंगली जानवरों और बंदरों को भगा सकते हो और इस Gun से किसी भी जंगली जानवर या बंदर को बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुँचेगा और इस Gun को बनाने में आपका एक भी पैसा खर्च नहीं होगा, एकदम फ्री में बनाकर दिखाने वाले हैं। तो गाइस यार, वीडियो के एंड तक बने रहना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए फिर इस Gun को बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो गाइस सबसे पहले हमने हाफ इंच यूपीवीसी पाइप को करीब 10 इंच लंबाई में कट कर लिया है। अब हमने एक खाली प्लास्टिक की बोतल को लिया है। आप कोई भी खाली प्लास्टिक की बोतल ले सकते हो और इसके कैप को खोल करके इसमें हमें पाइप को फिक्स कर देना है, जो कि एकदम अच्छे तरीके से फिक्स हो जाएगा। और फिर इसके चारों तरफ फेविक्विक लगा करके अच्छे से चिपका देना है। और अब हमें इस Gun के लिए ग्रिप बनाना होगा, तो इसके लिए हमने एक प्लाईबोर्ड का टुकड़ा लिया है और फिर हमने एक पेपर को Gun की ग्रिप के शेप में कट कर लिया है। इस पेपर को इस प्लाईबोर्ड में कुछ इस तरीके से चिपका लेना है ताकि हम इस पेपर की मदद से प्लाईबोर्ड को Gun की ग्रिप की शेप में कट कर सकें। तो इसे हम हेक्सा ब्लेड की मदद से फटाफट से कट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो कि हमने इसे कट कर लिया है। अब इसमें जो पेपर चिपका हुआ है इस पेपर को निकाल देना है, क्योंकि इससे हमारी Gun बिल्कुल भी अच्छी नहीं दिखेगी। और अब इसे सैंड पेपर की मदद से अच्छे तरीके से फिनिशिंग कर लेना है। गाइस आप देख सकते हो कि हमने इसे चारों तरफ से अच्छे से फिनिशिंग कर लिया है और सेम इसी तरीके का हमने एक पीस को और इसमें चिपका करके कीलों की मदद से ठोक दिया है ताकि इसकी मोटाई बढ़ जाए। और अब इसमें अपने यूपीवीसी पाइप यानी कि Gun की बैरल को कुछ इस तरीके से फिक्स करना है और फिर इसे फेविक्विक की मदद से चिपका देना है। और आप देख सकते हो कि हमारी Gun बनकर तैयार हो चुकी है। बस इसमें हमें ट्रिगर और लगाना है। तो ट्रिगर बनाने के लिए हमें लेना है एक सिगरेट पीने वाला लाइटर। आपको नया लाइटर लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप पुराना या ख़राब लाइटर ले सकते हो। और इसे खोल करके इसके अंदर से हमें स्पार्क वाले लाइटर को निकालना है। तो आप देख सकते हो कि ये रहा वो स्पार्क वाला लाइटर। इसे हम जैसे ही प्रेस करते हैं तो इससे एक चिंगारी निकलती है और आपको साफ-साफ चिंगारी दिख गई होगी। और अब हमने दो वायर लिए हैं, एक वायर को इस लाइटर के वायर से कनेक्ट कर देना है और दूसरे वाले वायर को इस लाइटर के मेटल वाले भाग से कनेक्ट कर देना है और फिर इन दोनों वायर पर हमें टेपिंग कर देना है। तो आप देख सकते हो कि हमने दोनों वायर पर टेपिंग कर दी है और इन दोनों वायर के दूसरे वाले सिरे को हमने थोड़ा गैप दे करके आपस में चिपका दिया है। अब हम इसे जैसे ही प्रेस करते हैं तो यहाँ पर चिंगारी निकलती है और इस लाइटर को अपनी Gun की ट्रिगर की जगह पर फिक्स करना है। तो इसे फिक्स करने के लिए यहाँ पर हमें एक होल कर लेना है।
तो हम ड्रिल मशीन की मदद से इसमें आर पार होल कर लेते हैं। और होल करने के बाद इस होल से हमें लाइटर के दोनों वायर को दूसरी साइड पर निकाल लेना है और फिर इसमें हमें लाइटर को फिक्स कर देना है। और अब हमने थोड़ी सी एमसील को लिया है और इस एमसील को लाइटर के चारों तरफ अच्छे तरीके से लगा देना है ताकि इसमें हमारा लाइटर अच्छे तरीके से फिक्स बना रहे। और जो लाइटर के वायर हैं, इन दोनों वायर को हमें बोतल के अंदर साइड फिक्स करना है। तो हम सोल्डर आयरन की मदद से बोतल में एक छोटा सा होल कर देंगे और इस होल से हमें लाइटर के दोनों वायर को अंदर की साइड घुसा देना है। और अब हमने थोड़ी सी एमसील और ली है और इस एमसील को वायर के चारों तरफ अच्छे तरीके से लगा देना है ताकि इसमें हमारे वायर अच्छे तरीके से फिक्स बने रहें, उखड़े ना। तो आप देख सकते हो कि हमने एमसील को अच्छे तरीके से लगा दिया है। अब हम जैसे ही लाइटर को प्रेस करेंगे तो इस बोतल के अंदर साइड स्पार्क होगा और हमारी जो Gun है वो बनकर कंप्लीट हो चुकी है। और आप इसकी लुक देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रही है। तो चलिए फिर हम इसे चला करके देखते हैं कि ये कैसा वर्क करती है और इसे किस तरीके से चलाना है।
तो इस Gun को चलाने के लिए हमें लेना है कैल्शियम कार्बाइड, जो कि आपको गैस वेल्डिंग की दुकान पर आसानी से मिल जाएगा। और इसका हमें बहुत छोटा सा टुकड़ा लेना है और इसे अपनी Gun के अंदर डाल लेना है और फिर इसमें हमें थोड़ा सा पानी भी डाल लेना है। और जैसे ही पानी और कैल्शियम कार्बाइड आपस में मिक्स होंगे तो इसमें एक एसिटिलीन गैस बनेगी और एसिटिलीन गैस में थोड़ी सी ही चिंगारी पड़ने पर बहुत तेज़ी से आग पकड़ लेती है और इससे एक बहुत ज़ोर की आवाज़ निकलती है। तो हमारी Gun के अंदर गैस बन चुकी है। तो चलिए फिर हम इसे चला करके देखते हैं कि ये कैसा वर्क करती है। तो गाइस आपने देखा कि हमारी Gun ने कितना अच्छा वर्क किया और इसका साउंड कितना ज़्यादा तेज़ था। इसकी आवाज़ से बंदर और जंगली जानवर दूर से ही भाग जाएंगे। तो आपको हमारी ये Gun कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बता देना और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए फिर अपनी अगली वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।